आज मैं बनाऊंगे मीठी डबर रोटी मीठी डबर रोटी बनाने के लिए यहां पर सबसे पहले मैं चाशनी त्यार कर लोगी अब एक बरतन में आदा कप में चेनी डाल दूगी और आदे कप पानी का डाल कर इसे एक से दो मिनिट पका लेंगे यह देखें चाशनी हमारी बन पर त्यार हो चुकी है आप मैं फ्लेम आफ कर दूँगे यहां पर मैंने डबर रोटी के चार स्टाइस ले लिए और आप मैं इसे राउंड शेफ दे दूगी आप चाहे तो अपनी मर्जी की कोई भी शेफ दे सकते हैं और मैंने गरम कर लिए अब इसमें टिकियां डाल कर इसे फ्राइब कर लेंगे यह देखें कितना खुबसूरत गौर्डन मराउन कलर आया है दोनों साइड से मैंने अची तरह से फ्राइब कर लिए अब मैं इसे प्रेट में निकाल लूँगी अब इसे करम चाशने में अची तरह से डिप कर देंगे दस से पंदरा सेकिंड तक इसे डिप रखने अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे अगर रेस्पी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब भी कर दें कर दो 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 झाल झाल